दोस्तों, एक इलेक्ट्रिशियन को पता होना चाहिए कि एमसीबी कितने प्रकार की होती है और कौन सी एमसीबी कहाँ लगती है। अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो पूरा देखें और फ्यूचर के लिए सेव कर लें। तो मार्केट में आपको टोटल छह टाइप की एमसीबी मिलेगी, जिनके नाम ए, बी, सी, डी, के और जेड है। लोड के हिसाब से अलग अलग एम्पियर के हो सकते हैं, लेकिन टाइप वाइज इतने ही है। आइए देखते हैं कि कौन सी एमसीबी कहाँ लगानी चाहिए। तो ए के और जेड टाइप के एमसीबी हाईली सेंसिटिव होते हैं। ये एमसीबी अपने कैपेसिटी से दो से तीन गुना अधिक लोड पड़ने पर ही मात्र 0.1 सेकंड में ट्रिप हो जाता है, इसलिए इसका यूज सेमीकंडक्टर में करते हैं। बात करें बी टाइप एमसीबी की, तो यह कम सेंसिटिव होता है, इसलिए इसे घरों में लगाते हैं। यह अपने कैपेसिटी से तीन से पांच गुना से अधिक लोड पड़ने पर 0.4 से 13 सेकंड तक में ट्रिप होगा। आगे सी टाइप एमसीबी का यूज हम मोटर के लिए करते हैं। यह थोड़ा कम सेंसिटिव होता है, इस पर इसके कैपेसिटी से पांच से दस गुना अधिक लोड पड़ने पर ट्रिप करेगा। लास्ट में डी टाइप एमसीबी का यूज हम वेल्डिंग मशीन, एक्सरे मशीन में करते हैं, क्योंकि यह अपने कैपेसिटी से 10 से 20 गुना अधिक लोड पड़ने पर ट्रिप करती है। डी टाइप एमसीबी कम सेंसिटिव होती है। ये था एमसीबी के टाइप और उसके यूजेस। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ऐसे ही इलेक्ट्रिक वीडियो के लिए हमें फॉलो।